जिस्म फरोशी का धंदा एक ऐसा धंदा है जो वबा की सूरत में आम हो गया है। इस धंदे से मुनसलिक अफराद ना सिर्फ मौजूदा मौशरे में खराबी का बाइस हैं बलके नौजवान नसल के मुस्तक्बिल को भी तबाह कर रहे हैं। लड़कियों को सुहाने खाब दिखा कर फरोख्त कर दिया जाता है। ऐसा ही कुछ इस कहानी में है। ये कहानी एक गरीब बे सहारा लड़की महविश की है। महविश बिलाल का तालुक फैसलाबाद के पसमानदा इलाके से था। महविश बिलाल अपने शोहर का घर छोड़ चुकी थी। उसके बाद उसकी मा ने भी उसका साथ ना दिया। महविश बे बस, बे सहारा काम की तलाश में थी। वो चाहती थी के उसे कोई सहारा मिल जाए ताके वो अपना पेट पाल सके। एक दिन महविश एक कौसर नामी औरत के साथ बैठी बातें कर रही थी। महविश ने कौसर से उसके लिए कोई काम ढूणने का कहा। कौसर एक नहाय थी मकार औरत थी। कौसर महविश की बे बसी की वज़ा से उसे अपनी मीची मीची बातों से जाल में फांसने लगी। कौसर ने महविश को यकीन दिलाया कि वो उसे अपने साथ कराची ले जाकर काम दिलवा देगी। मगर किसे पता था कि आखिर कौन सा का कौसर का तालुक एक बुर्दा फरोश से था वो एक नहाय थी चालाग और मकार ओरत थी वो हमेशा ऐसी लड़कियों का शिकार करती थी जो गुर्बत और मुफलसी का शिकार हो वो लड़कियों को सुहाने खौब दिखा कर उन्हें जिस्म फरोशी के लिए फरोख्त कर देती थी। जब महविश को सहारे की जरूरत थी तो कौसर लंगड़ी की बातें उसे किसी फरिष्टे से कम नहीं लगती थी। उसने कौसर की बातों में अपने लिए एहसास महसूस किया तो उसने कौसर को अपनी दोस्त की परेशानी भी बताई और कहा कि वो उसे भी साथ ले जाना चाहती है ताके दोनों दोस्ते साथ नौकरी करें और कुछ कमा सकें। कौसर ने उसे अपनी दोस्त से मिलवाने का कहा। जब अगले दिन महविश ने अपनी दोस्त को कौसर से मिलवाया तो कौसर ने उसे भी अपनी बातों में फांस लिया और दोनों दोस्तों को अपने साथ कराची ले जाने पर राजी कर लिया। अब कौसर दिल ही दिल में दूसरी तरफ वो बिचारी लड़कियां अपनी गरीबी मिटाने के लिए नौकरी का बंदोबस्त होने की वज़ा से खुश थी। वो कुछ भी कर सकती हैं। जाहरी तोर पर कौसर उनकी मदद कर रही थी और एहसास कर रही थी लेकिन दिल ही दिल में वो अपने फायदे के लिए खुश हो रही थी। कौसर ने उनके खाने पीने और हर तरह से खयाल रखकर उनको आहस्ता आहस्ता अपने एतमाद में ले लिया। और इसी तरह अपने एतमाद में लेने के बाद एक दिन वो उन दोनों दोस्तों को जबार के अड़े पर ले गई। जबार कौसर जैसी कई औरतों से लड़कियां खरीद कर उनसे जिसम फरोशी का काम करवाता था। जबार का पूरा एक अड़ा था जिसमें और भी लड़कियां थी। जबार दोनों लड़कियों को बुई नजर से देखने लगा और दिल ही दिल में पैसों की हवस रखते हुए अपने खाब बुनने लगा। जबार के घर में दोनों लड़कियां वहां मौजूद लोगों को देख कर परिशान हो गई। कौसर ने जबार से लड़कियों का खयाल रखने और खाने पीने का इंतजाम करने का कहा ताके लड़कियों को शक ना हो कि वो उनसे किस किसम का काम करवाने वाले हैं। फिर जबार ने रानी नामी औरत को आवाज दे कर लड़कियों को साथ ले जाने का कहा। रानी भी पेशावर जिस्म फरोश थी और वो काफी अरसे से ये काम कर रही थी। जब बार के अड़े पर रानी का काम ही यही था कि वो हर नई आने वाली लड़की को ट्रेन करती और जल्दस जल्द उसे काम के लिए तैयार करती थी। रानी इस काम में बहुत महारत रखती और ये इसके बाएं हाथ का खेल था। फिर रानी उन्हें कमरे में ले गई और उन्हें नहायत ही मकारी की नजर से देखने लगी। लड़कियां परेशान होकर पूछने लगी कि हमें क्या काम करना होगा और कब काम मिलेगा। जिस पे रानी ने उन्हें कहा कि काम मिल कौसर लंगडी ने दोनों सहेलियों का सौदा जबार के अड़े पर कर दिया और अपनी कीमत ले ली और नए शिकार की तलाश शुरू कर दी। दोनों सहेलियां जो के ये सोच कर आई थी कि कौसर उनकी मदद कर रही है और उन्हें काम दिलाएगी मगर बदनसीब बेचारी लड़कियां जब बार के पास जिसम फरोशी के लिए फरोख्त हो गई। सारे सुहाने खाब चकना चूर हो गए। इसलिए कहते हैं कि अपने माबाप के इलावा किसी पे एतबार नहीं करना चाहिए। हमेशा सोच समझ कर फैसला करना चाहिए। किसी अंजान पर ऐसे ही आ किसी अंजान चाहिए।